दोस्तों c Language के इस चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे goto statement. अगर हम बात करें goto statement की तो इससे रिलेटेड लगभग हर एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन आता है, तो ये जो टर्म है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम बात करें इस स्टेटमेंट की तो ये स्टूडेंट्स को काफी ज्यादा कंफ्यूज करता है। तो आज के इस वीडियो में हम बेस टू बेस समझेंगे कि goto statement क्या है, इसका रोल प्ले क्या है और साथ ही विथ Practical हम इसे कोड करके देखेंगे। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। अब यहाँ पे सबसे पहले इस टर्म को समझा जाए कि goto statement है क्या और इसका क्या रोल प्ले है। अगर हम goto statement की बात करें तो इसे जंप स्टेटमेंट भी कहा जाता है और इसे क्यों कहा जाता है इसके दो रीजन है। इसका यूज होता है लूप क्रिएट करने के लिए और दूसरा लूप को ब्रेक करने के लिए। अब ये चीज ऐसे आपको क्लियर नहीं होगी, थोड़ा एग्जाम्पल के साथ समझते हैं तब ज्यादा अच्छे समझ में आएगा। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं टू क्रिएट अ लूप, यानी कि अगर आपको एक लूप क्रिएट करना है तो अभी तक आपने सीखा होगा कि हम फॉर का यूज कर सकते हैं, हम वाइल का यूज कर सकते हैं, हम do while का यूज कर सकते हैं लूप क्रिएट करने के लिए। लेकिन कैसा होगा जब मैं आपको बताऊंगा कि आप goto statement का यूज करके भी एक लूप क्रिएट कर सकते हो। अब ये कैसे, ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले नॉर्मली आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि यहाँ पे हमने एक फॉर्मेट लिखा हुआ है और ये फॉर्मेट क्या है कि इसकी मदद से हम कोई भी टेबल प्रिंट करना चाहते हैं, लाइक टेन का टेबल है, इलेवन का है, किसी का भी टेबल है, हम वो प्रिंट कर सकते हैं। अब मैं इस कोड को एक बार आपको समझाता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे इस कोड को देखते हैं। तो नॉर्मली ये चीज तो आपको पता है कि ये क्या हमारा स्ट्रक्चर है, ये भी स्ट्रक्चर है और ये एक पोर्शन है, स्ट्रक्चर है। यहाँ पे हमने दो Variable डिक्लेयर किए हैं, एक है नम और एक है आई, ठीक है। और यहाँ पे यूजर से हम बोल रहे हैं कि आप कोई भी नंबर डालो, स्कैनएफ की मदद से उस नंबर को हम ग्रैब करेंगे एज अ इनपुट, ठीक है। तो ये तो बहुत ही सिंपल चीज है, इसमें कोई टफ चीज नहीं है। अब यहाँ पे जो टेबल मैंने लिखा है और यहाँ पे भी टेबल लिखा है, तो इसे बोला जाता है लेबल। जो goto statement है वो जो जंप करती है वो लेबल के बिहाफ पे करती है। अभी भी आपने डेफिनेशन में देखा कि इसे हम जंप स्टेटमेंट भी कहते हैं। तो ये बेसिकली करता क्या है, लेबल की मदद से जंप करता है। अब ये जो पोर्शन है ये थोड़ा अच्छे समझते हैं। देखो बेसिकली हम क्या करने वाले हैं, यूजर से हमने बोला कोई भी नंबर डालो। अब मान लो यूजर एक नंबर दे देता है जो कि है नाइन, और क्योंकि यूजर नाइन दे रहा है it means हमें क्या करना है, नाइन का टेबल प्रिंट करवाना है। तो यहाँ पे आप देखो कि मैंने लिखा है परसेंट डी, तो ये परसेंट डी जो है ये नाइन हो गया, ये एक्स है तो इसको मान लो ये मल्टीप्लाई का सिंबल है, ये परसेंट डी हो जाएगा वन, और इसके बाद ये हो जाएगा कुछ इस तरीके से, ये परसेंट डी हो जाएगी वैल्यू। और वही चीज मैंने यहाँ पे लिखी है। तो जो यूजर ने नंबर दिया वो आएगा, उसके बाद आई जो लूप चलेगा तो वो इसके यहाँ पे वन टू थ्री फोर वो यहाँ पे आ जाएगा, और नम इंटू आई यानी कि नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटीन जो भी है वो यहाँ पे आ जाएगा। और हर एक लूप के बाद आई की वैल्यू इंक्रीमेंट हो जाएगी।
अब यहाँ पे सारी चीजें सेम है, देखो आई प्लस प्लस भी है, यहाँ पे कंडीशन भी दी है, लेकिन ना हमने फोर का यूज किया, ना हमने वाइल का यूज किया, ना हमने डू वाइल का यूज किया, हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं गो टू टेबल का। अब ये हो कैसे रहा है इस चीज को समझो। देखो हमने ये बोला कि ये जो इफ है, इफ किस लिए, कंडीशन के लिए, कि इफ आई की जो वैल्यू है, आई की वैल्यू हमने वन यहाँ पे डिक्लेयर की है और ये हर बार इंक्रीमेंट हो रहा है, तो हम ये बोल रहे हैं कि जब तक आई की वैल्यू टेन से कम या टेन के बराबर ना हो तब तक क्या हो कि ये जो goto का लेबल है ये जंप करता रहे, यानी कि यहाँ से यहाँ जाता रहे। तो यहाँ पे आया तो पहली बार में इसने नाइन इंटू वन प्रिंट कर दिया, उसके बाद दोबारा आता है तो आई की वैल्यू इंक्रीमेंट होती है, यहाँ पे आई की वैल्यू हो गई टू और यहाँ पे हमने चेक किया तो ये भी, भी छोटा है तो दोबारा से जंप करेगा। अब यहाँ पे आई की वैल्यू टू हो चुकी है तो यहाँ पे नाइन टू जाए एटीन हो जाएगा, फिर ऐसे जंप करेगा तब तक करेगा जब तक आई की वैल्यू इलेवन नहीं हो जाती। जैसे इलेवन होगी कंडीशन मैच नहीं होगी और ये जो जंप कर रहा है ये बंद हो जाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि एक लूप की तरह हम goto statement का यूज कर सकते हैं। और अगर ये चीज अभी आपको क्लियर नहीं हुई है तो अभी हम इसे एडिटर पे कोड करके देखेंगे, प्रॉपर कंपाइल करके देखेंगे, बट अभी के लिए आप इतना समझ लो कि इससे हम लूप क्रिएट कर सकते हैं, नंबर वन। और दूसरा, अगर हमें लूप ब्रेक करना है, इस चीज को समझते हैं कि अगर हमें लूप ब्रेक करना है, देखो यहाँ पे सिंपल मैंने क्या किया हुआ है, मैंने यहाँ पे दो लूप चलाए, एक है फोर लूप और फिर दोबारा एक फोर लूप चलाया, एक आई की मदद से, जे की मदद से, और इसकी वजह से कोई ना कोई वैल्यू प्रिंट होगी। मैं ये कहता हूं यहाँ पे कि जैसे ही जे की वैल्यू सिक्स हो, देखो इफ जे इक्वल इक्वल है सिक्स के, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आउट हो जाएगा। मैंने यहाँ पे गो टू लेबल किया और लेबल को मैंने बाहर लास्ट में डाल दिया है, तो इससे ये जंप होगा और ये जो लूप चल रहा है वो बंद हो जाएगा। अब अगर ये चीजें अभी भी थोड़ी सी आपको डाउट लग रही है तो सीधा एडिटर पे चलते हैं और इसे बेस टू बेस समझ के देखते हैं। अब नॉर्मली हम एडिटर पे आ चुके हैं और आप देख पा रहे हो कि वही कोड जो मैंने भी आपको बताया था वही कोड यहाँ पे लिखा हुआ है। सो बेसिकली हमने किया क्या है, आई को डिक्लेयर किया है और नम Variable लिया है। यहाँ पे प्रिंटफ की मदद से हम यूजर को कमांड दे रहे हैं कि कोई भी नंबर लिखो जिसका आपको टेबल चाहिए। फिर स्कैनफ की मदद से हम इनपुट ले रहे हैं और ये जो एड्रेस है वो नम का यहाँ पे दे रहे हैं, आप देख पा रहे हो। इसके बाद हमने एक लेबल डिक्लेयर कर दिया जो कि है टेबल का, ठीक है। और ये रही हमारी goto statement, ये नीचे। तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि जब तक ये कंडीशन फुलफिल नहीं होगी, ये जो कंडीशन है वो फिनिश नहीं होगी, तब तक ये एग्जीक्यूशन चलता रहेगा। और हम इसे रन करके देखते हैं। तो मैं यहाँ पे रन करता हूँ तो मुझसे कह रहा है enter the number whose table you want to print. तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ टेन और मैं टेन लिख के एंटर करूंगा। आप यहाँ नोटिस करोगे कि जो टेन का टेबल है वो यहाँ आ गया है, टेन वन जा टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, ये सारी चीजें यहाँ पे आ गई है। तो ये चीज तो क्लियर हुई कि अगर आपको लूप क्रिएट करना है तो आप goto statement का यूज कर सकते हो। अब यहाँ पे दूसरे टर्म को समझते हैं कि अगर आपका कोई लूप है और आप उसे बीच में से ब्रेक करना चाह रहे हो तो हम goto statement का यूज कैसे करेंगे, ये समझते हैं। अब नॉर्मली आप देखो कि वही कोड जो हमने ब्रेक के लिए यहाँ पे लिखा हुआ था कि अगर हमें लूप ब्रेक करना है तो, अब यहाँ पे अभी मैं ये जो गो टू लेबल मैंने लिखा है इसको मैं काट रहा हूँ, ये जो नॉर्मली है ये हम काट रहे हैं और ये हमने एक कोड यहाँ पे किया हुआ है।
अगर इसको मैं एग्जीक्यूट करूंगा तो क्या आएगा? तो इस कोड को जब मैं एग्जीक्यूट करता हूं तो कुछ इस तरीके के फॉर्मेट में कोड आता है। देखो वन, फिर उसके बाद वन टू, फिर one two three, one two three four, और ये सिलसिला चलता है एट तक, one two three four five six seven eight तक। लेकिन मैं यहाँ पे बोलता हूँ कि इफ जो आई की वैल्यू है, देखो यहाँ पे आई है, तो इफ आई की वैल्यू अगर इक्वल है एट के, हम क्या लिखते हैं कि इफ आई इक्वल होता है एट के, तो यहाँ पे हमारा जो goto statement है वो वर्क करेगा। तो हमने goto लिखा और मैंने लेबल दे दिया आउट का, तो और इस आउट को मैं दे देता हूँ इस लूप के बाद। ये देखो ये लूप यहाँ पे फिनिश है, फोर का जो लूप है वो यहाँ तक है, तो मैं इस लूप के बाद दे देता हूँ। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे आउट और यहाँ पे कॉलन देंगे। ध्यान रहे कि जब आप लेबल दे रहे हो, डिक्लेयर कर रहे हो, तो वहां पे कॉलन आएगा, और जब goto के साथ आप लिखते हो तो सेमी कॉलन आएगा। तो जैसे ये सिक्स पे पहुंचेगा, अभी देखो एट तक प्रिंट है, हमने यहाँ पे कंडीशन डाली, तो यहाँ पे एक और छोटी सी मिस्टेक कर दी, हमें आई नहीं हमें जे देना है, क्योंकि बेसिकली ये जो लूप चल रहा है वो जे के थ्रू चल रहा है, तो हम यहाँ पे जे डालेंगे और तब हम इसको रन करेंगे। अब आप नोटिस करो कि यही जो लूप है वो भी एट तक आ रहा था, लेकिन अब ये लूप आ रहा है सिक्स तक। आप नोटिस कर पा रहे हो, तो हमारी जो यहाँ पे कंपाइलेशन हो रही है वो यहीं तक हो रही है सिक्स तक, जे की वैल्यू जब तक सिक्स है, और जैसे ये सिक्स को क्रॉस करती है तो यहाँ पे ये goto statement चलती है और ये लूप को आउट कर देती है। सो, ये दो मेन टर्म है जिसके लिए goto statement का हम यूज करते हैं। एक अगर आपको लूप क्रिएट करना है और दूसरा अगर आपको लूप ब्रेक करना है। सो आई होप कि जो goto statement का कॉन्सेप्ट है वो आपको क्लियर हो गया हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.